हेलो क्लास, आज हम लोग देखेंगे आयनिक त्रिज्या को, ठीक है। इससे पहले हम लोग देख रहे थे आवर्ती गुण को, जिसमें हमने सहसंयोजी सहसंयोजी बंध नहीं, सहसंयोजी त्रिज्या था, वांडरवाल्स त्रिज्या था और क्रिस्टल त्रिज्या था। इन सभी के बारे में हम लोग पढ़े थे, है ना। तत्वों के आवर्ती गुण को देख रहे थे। अब हम लोग आज देखेंगे आयनिक त्रिज्या, ठीक है। आयनिक त्रिज्या क्या होती है उसको देखते हैं। तो आयन आवेशित स्पीसीज होते हैं जो या तो परमाणु के इलेक्ट्रॉन खोने पर धनायन के रूप में होते हैं अथवा इलेक्ट्रॉन ग्रहण ग्रहण करने पर ऋणायन के रूप में। हाँ, जो आ, आयन होते हैं, प्लस आयन होते हैं या फिर ऋणायन होते हैं। जैसे कि X है तो X जो है आपका प्लस हो सकता है, माइनस हो सकता है। तो ये प्लस या फिर माइनस क्यों आता है, इसको बोला जा रहा है। वो प्लस तभी होगा जब वो इलेक्ट्रॉन देगा। जैसे कि यहाँ पे सोडियम प्लस लिखा है, तो यहाँ पे सोडियम प्लस इसलिए लिखा है क्योंकि यहाँ से इलेक्ट्रॉन क्या हुआ है, निकला है। उसी तरह से हम लोग क्लोरीन माइनस लिखते हैं। यहाँ पे देखो क्लोरीन माइनस लिखा है, जैसे कि यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे क्लोरीन माइनस लिखा है। तो क्यों लिखा है क्लोरीन माइनस आयन? क्योंकि ये इसने एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया है। सोडियम प्लस लिखा है क्योंकि इसने इलेक्ट्रॉन को त्यागा है। क्लोरीन माइनस लिखा है क्योंकि यह इलेक्ट्रॉन को ग्रहण किया है। तो इसी को यहाँ पे बोला गया है आयन जो आवेशित आयन आवेशित स्पीसीज होते हैं जो या तो परमाणु के इलेक्ट्रॉन खोने पर धनायन के रूप में होते हैं अथवा इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने पर ऋणायन के रूप में होते हैं। तो इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा, कोई परमाणु इलेक्ट्रॉन त्यागता है तो उस परमाणु में प्लस चार्ज आएगा, जिस तरह से यहाँ पे सोडियम में आया है। अगर कोई परमाणु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो उस परमाणु में माइनस चार्ज आएगा, जैसे कि इसमें आया है, ठीक है। अतः आयनिक त्रिज्या ज्ञात करने के लिए आयनिक यौगिक को क्रिस्टल के रूप में लेना होगा, ठीक है। यह कार्य एक्स किरणों की सहायता से किया जाता है। अगर आयनिक त्रिज्या आपको ज्ञात करनी है तो जो आपका आयनिक यौगिक है उसे पहले किस में बदलना होगा, क्रिस्टल में। और क्रिस्टल में किस तरीके से बदलेंगे, एक्स किरण की सहायता से हम लोग जो आयनिक यौगिक है उसको आयनिक क्रिस्टल में बदल सकते हैं, ठीक है। किसी क्रिस्टल में धन आयन तथा उसके निकटतम ऋण आयन के बीच की दूरी दो त्रिज्या के योग के बराबर होगी, ठीक है। किसी भी क्रिस्टल में धन आयन तथा उसके निकटतम ऋण आयन के बीच की दूरी दो त्रिज्या के योग के बराबर होगी। मतलब ये कहा जा रहा है, मान लेते हैं यहाँ पे आपका एक क्रिस्टल है, ठीक है। क्रिस्टल प्लस आयन और माइनस आयन से मिलकर के बना हुआ है, ठीक है। आयनिक क्रिस्टल है तो प्लस और माइनस से क्या हो गया, मिलकर बना रहेगा, ठीक है। ऐसा नीचे भी ऐसा ही लेयर नीचे में भी बनेगा, ठीक है।
जैसे कि माइनस, यहाँ पे प्लस, यहाँ पे माइनस और यहाँ पे प्लस। तो ये बोला जा रहा है जो आयनों के बीच, जो आयनिक क्रिस्टल है उसमें जो आयन होंगे उनके बीच की जो दूरी है, जैसे कि इन दोनों के बीच की दूरी, इन दोनों के बीच की दूरी जिसको हम लोग बंध लंबाई कहते हैं, वह इन दोनों, अगर यहाँ पे मैं रख करके देखूँ तो यहाँ पे एक गोला, यहाँ पे एक गोला, एक में प्लस और दूसरे में माइनस है, तो इन दोनों के जो बीच की दूरी है, ठीक है, जैसे कि ये इन दोनों के बीच की दूरी इन दोनों त्रिज्याओं, इसकी त्रिज्या और इसकी त्रिज्या के योग के बराबर होगी। यहाँ पर साफ में पता चल रहा है इन दोनों के जो बीच की दूरी है इन दोनों की त्रिज्या के योग के बराबर होगी। अगर हमें बंध लंबाई को पता है और किसी एक की, किसी एक की, एक आयन की आयनिक त्रिज्या पता है तो उसमें दूसरे दूसरा जो है, दूसरा परमाणु उसके आयनिक त्रिज्या को हम लोग आसानी से बता सकते हैं। अगर हमें बंध लंबाई पता है तथा किसी एक की आयनिक त्रिज्या पता है तो दूसरे की आयनिक त्रिज्या हम लोग आसानी से बता सकते हैं। इसी को यहाँ पर कहा जा रहा है, जैसे कि किसी क्रिस्टल में धन आयन तथा उसके निकटतम ऋण आयन के बीच की दूरी दो त्रिज्या के योग के बराबर होगी। यदि किसी एक आयन की आयनिक त्रिज्या ज्ञात हो तो दूसरे की ज्ञात की जा सकती है। ठीक है, तो बंध लंबाई डी बराबर क्या होता है, जो त्रिज्या होती है R plus plus R minus होता है। आर प्लस रेडियस है किसका, प्लस आयन का। जैसे कि यहाँ पे देखें तो ये कौन सा चार्ज वाला था, ये प्लस वाला था और ये माइनस वाला था। तो डी, डी जो बंध लंबाई है इन दोनों के बीच की दूरी, बंध लंबाई बराबर क्या हो जाएगा, आर प्लस, मतलब प्लस वाले, प्लस वाले का रेडियस और, और क्या हो जाएगा माइनस वाला, ये है आपका माइनस वाला आयन, तो इसका, इसका रेडियस, ठीक है, इन दोनों रेडियस के मिलने से यहाँ पे जो है आपका क्रिस्टल है वो बन रहा है। ठीक है, इन दोनों त्रिज्याओं के मिलने से इन दोनों की बंध लंबाई हमें पता चल रही है। ठीक, अब यहाँ पे उदाहरण दिया है एक्स किरण विवर्तन द्वारा सोडियम क्लोराइड क्रिस्टल में आपका एक क्रिस्टल बना हुआ है किसका, सोडियम क्लोराइड का, मतलब sodium ion chlorine ion, sodium ion chlorine ion आपस में मिल करके एक क्रिस्टल बनाए हैं। ठीक है, तो क्रिस्टल में Na plus तथा क्लोरीन आयनों के बीच की दूरी, ठीक है, उनके बीच की दूरी कितनी है, दो सौ छिहत्तर पिकोमीटर। यहाँ पे आपका सोडियम क्लोरीन, सोडियम क्लोरीन, ठीक है, इतना है। तो अगर इन दोनों के बीच के देखें, इनके बारे में देखें तो इन दोनों के जो बॉन्ड, बॉन्ड लेंथ है, मतलब इन दोनों के बीच की दूरी, इन दोनों त्रिज्याओं के बीच की दूरी, सॉरी, इन दोनों के बंध लंबाई कितनी है, इन दोनों आयनों की बंध लंबाई कितनी है? दो सौ छिहत्तर पिकोमीटर, दो सौ छिहत्तर पिकोमीटर है। क्या है? डी बराबर दो सौ छिहत्तर पिकोमीटर है, है ना। तो दो सौ छिहत्तर पिकोमीटर क्या है? उन दोनों की बंध लंबाई। सोडियम आयन और chlorine ion, sodium chlorine, sodium chlorine मिल करके क्या हुआ है? एक क्रिस्टल बना है। तो सोडियम आयन और क्लोरीन आयन के बीच की दूरी मतलब बंध लंबाई कितनी है? दो सौ छिहत्तर पिकोमीटर है। और सोडियम की जो त्रिज्या है वो कितनी है? पंचानवे पिकोमीटर है। देखो तो हमें दो चीज़ पता होना चाहिए, एक तो बंध लंबाई पता होना चाहिए तथा किसी एक की आयनिक त्रिज्या मतलब रेडियस पता होना चाहिए, तो हम दूसरे की रेडियस आसानी से बता सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे हमें क्या पता है? बंध लंबाई पता है और सोडियम आयन की त्रिज्या पता है, ये पता है, तो इसको तो आसानी से हम लोग बता सकते हैं, है ना। जैसे कि यहाँ पे हमें पता है, ठीक, जैसे कि यहाँ पे सोडियम ये वाला पता है और ये वाला पता है, ये कि इसका मान कितना है, तो यहाँ पे मैं मान को रख रही हूँ सीधा डायरेक्टली। यहाँ पे हमें पता है डी बराबर आर प्लस और क्या होता है, आर माइनस होता है। तो हमें बंद लंबाई पता है किसकी, सोडियम आयन की दो सौ छिहत्तर पिकोमीटर है। और आर प्लस मतलब सोडियम प्लस आयन का मान कितना होता है यहाँ पे, कितना पता है, 95, ठीक है, 95 पिकोमीटर है। और हमें प्लस इसका मान निकालना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो बंद लंबाई है तीन सौ छिहत्तर पिकोमीटर और पंचानवे को माइनस कर देंगे, तो यहाँ पे जो रेडियस है मतलब आपका जो माइनस आयन का रेडियस आयनिक त्रिज्या हमें पता चल जाएगा। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका 181 पिकोमीटर, ठीक है। ये है आपका जो माइनस वाला आयन है उसकी आयनिक त्रिज्या। तो यहाँ पे सोडियम और क्लोरीन का देख रहे थे, यहाँ पे बंद लंबाई दो सौ छिहत्तर पिकोमीटर था। सोडियम आयन की त्रिज्या कितनी होती है, 95 पिकोमीटर होती है, है ना। और यहाँ पे क्लोरीन आयन की त्रिज्या हमें ज्ञात करनी है, तो हमने क्या किया, दो सौ छिहत्तर पिकोमीटर माइनस नाइन्टी फाइव पंचानवे किया, तो हमें यहाँ पे जो क्लोरीन आयन है उसकी त्रिज्या पता चल गई। कितनी है क्लोरीन आयन की त्रिज्या, एक सौ इक्यासी पिकोमीटर, ठीक है। तो इस तरह से आप ज्ञात कर सकते हैं आयनिक त्रिज्या या फिर रेडियस को। अब यहाँ पे देखो, ये तो पता चल गया। अब देखते हैं केटायन की त्रिज्या। किसी परमाणु से केटायन तब बनता है, कोई भी परमाणु केटायन तब बनाएगा जब उसके अंतिम कक्ष के इलेक्ट्रॉन अलग हो जाते हैं। जैसे कि आपके पास है सोडियम, जब सोडियम से एक इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा तो वो क्या बनाएगा, सोडियम प्लस आयन बनाएगा, उसको हम लोग बोलेंगे सोडियम का केटायन। यहाँ पे सोडियम एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया है, इस कारण यहाँ पे सोडियम क्या बनाया है, प्लस चार्ज बना है, है ना। तो ये है आपका केटायन, इसको बोला जाता है। किसी परमाणु से केटायन, किसी परमाणु से केटायन तब बनता है जब उसके अंतिम कक्ष के इलेक्ट्रॉन अलग हो जाते हैं। केटायन सामान्यतः विद्युत धनी तत्वों के परमाणु से प्राप्त होते हैं।
केटायन मतलब यहाँ पे जो प्लस चार्ज वाला रहेगा वो है आपका केटायन, ठीक है। जितना भी प्लस चार्ज दिख रहा है, sodium plus charge, magnesium M G two plus ion, ये सब होता है ना, तो ये सभी क्या है आपके केटायन। तो ये क्या होते हैं, विद्युत धनी होते हैं, ठीक है। तो इसलिए ऐसे तत्वों द्वारा इलेक्ट्रॉन त्याग दिए जाने के फलस्वरूप अंतिम कक्ष क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। स्पष्टता केटायन की आयनिक त्रिज्या परमाणु त्रिज्या से कम होगी। केटायन जो होते हैं उनकी आयनिक त्रिज्या परमाणु त्रिज्या से क्या होगी, कम होगी। क्यों कम होगी, इसको सोडियम के उदाहरण से हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पे देखो सोडियम है, पहले ये सोडियम परमाणु था, जब यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन हम लोग निकालेंगे, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिए तो यहाँ पे ये क्या बनाएगा, एन ए प्लस चार्ज बनाएगा। एक इलेक्ट्रॉन निकाला है तो अब ये प्लस चार्ज क्या कहलाएगा आपका, केटायन। यहाँ पे जो परमाणु है वो क्या कहलाएगा, केटायन। साथ में हमें ये भी पता चल रहा है भाई ये इलेक्ट्रॉन त्याग रहा है तो ये क्या हो गया अब विद्युत धनी। इसने इलेक्ट्रॉन त्याग दिया है तो क्या हो गया, ये विद्युत धनी है, तभी तो इलेक्ट्रॉन त्याग रहा है। अगर इसके पास ऑलरेडी पहले से पहले कम होता तो थोड़ी नहीं इलेक्ट्रॉन त्यागता है ना। तो ये है। अब यहाँ पे ये बोला जा रहा है जो केटायन होते हैं उनकी आयनिक त्रिज्या जो परमाणु त्रिज्या होती है उससे क्या होती है, कम हो कम होती है। तो क्यों कम होती है, हाँ यहाँ पे क्या बोला गया, जो केटायन होते हैं उनकी जो केटायन होते हैं उनकी आयनिक त्रिज्या परमाणु त्रिज्या से कम होती है। जैसे कि सोडियम का परमाणु क्रमांक होता है दो आठ और एक, सोडियम का परमाणु क्रमांक होता है ग्यारह दो आठ एक, उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है, ठीक है। तो यहाँ पे जब ये एक इलेक्ट्रॉन निकालेगा तो इसका ये वाला कक्षक तो समाप्त ही हो गया ना। जैसे कि सोडियम है, एक कक्षक, दो कक्षक और क्या था, तीन कक्षक। पहले में दो इलेक्ट्रॉन था, दूसरे में आठ इलेक्ट्रॉन था और अंतिम कक्ष में एक इलेक्ट्रॉन था। जब ये वाला इलेक्ट्रॉन त्याग देगा तो इसमें कितने कक्ष बचेंगे, सिर्फ दो कक्षक, ठीक है। तो इसी को बोला जा रहा है जब कोई भी केटायन होता है, केटायन होता है उसकी आयनिक त्रिज्या परमाणु त्रिज्या से कम होती है। अगर इसके परमाणु त्रिज्या को देखें तो इसकी परमाणु त्रिज्या इतनी होगी, लेकिन जब इसके केटायन की त्रिज्या को देखें तो एक इलेक्ट्रॉन जब वो निकाल दिया है तब के केस में इसकी आयनिक त्रिज्या इतनी हो जाएगी। तो ये वाला तो ज़्यादा बड़ा है ना इसकी अपेक्षा, तो इसी को बोला जा रहा है अंतिम कक्ष से एक इलेक्ट्रॉन ही निकाल दिया है तो इसकी त्रिज्या ऑलरेडी कम हो जाएगी। कम क्यों हो गई, ये कक्षक में जो इलेक्ट्रॉन था वो तो इलेक्ट्रॉन अब निकल गया, अब ये वाला कैंसिल आउट ही हो गया है। किसके केस में, केटायन के केस में, एन ए प्लस के केस में ये वाला क्या हो गया, समाप्त हो गया, तो इसका अंतिम कक्ष ये हो गया। तो अब इसमें जो इलेक्ट्रॉन है उसके बारे में देखेंगे तो ये बाहर चला गया तो अब इनकी दूरी बस इतनी रह गई। जब ये था, ये वाला कक्ष था तो इनकी दूरी इतनी थी, तो त्रिज्या पहले ज़्यादा थी, परमाणु की त्रिज्या पहले ज़्यादा थी, लेकिन जब ये केटायन में बदलता है तो इनकी त्रिज्या कम हो जाती है। इसी को बोला जा रहा है आयनिक त्रिज्या का मान कम होता है, परमाणु त्रिज्या का मान अधिक होता है। अब आगे देखें तो इसी में है, आयनिक त्रिज्या में ही लिखा है, किसी केटायन में नाभिक से शेष बचे अंतिम कक्ष के इलेक्ट्रॉन में तक की दूरी उस केटायन की आयनिक त्रिज्या होगी। अब यहाँ पे भाई आ, क्या हो गया, इसने तो इलेक्ट्रॉन निकाल दिया। अब जो नाभिक है आपका, यहाँ पे जैसे कि नाभिक है तो नाभिक से इस आ, जो केटायन है उसके अंतिम कक्ष की दूरी उसके केटायन की त्रिज्या कहलाएगी। जैसे कि यहाँ पे देखिए, सोडियम तथा मैग्नीशियम में कक्षकों की संख्या पहले क्या थी, एन बराबर थ्री थी, मतलब पहले उनमें तीन कक्षक थे। सोडियम में भी तीन कक्षक होते हैं, दो आठ एक, और मैग्नीशियम में भी दो आठ दो। मतलब सोडियम का परमाणु क्रमांक ग्यारह होता है तो दो आठ और एक हो जाएगा। मैग्नीशियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है, बारह होता है तो दो आठ और दो हो जाएगा। पहले इस दो तीनों दोनों में ही तीन तीन कक्षक होते हैं, लेकिन जब सोडियम एक इलेक्ट्रॉन निकाल देता है तो उसमें दो कक्षक बचते हैं, और जब मैग्नीशियम आपका दो इलेक्ट्रॉन निकाल देता है तो उसमें भी दो कक्षक ही बचते हैं। ठीक है, तो हाँ, तो उनकी इन कक्ष इन जो है मतलब ये इन जो है कक्षकों की संख्या को दर्शा रहे हैं ना। तो मैग्नीशियम की परमाणु त्रिज्या कम होने का कारण क्या है? देखो सोडियम और मैग्नीशियम दोनों में ही क्या है, कक्षक की संख्या सिर्फ दो है, लेकिन फिर भी सोडियम की अपेक्षा जो मैग्नीशियम होता है उसकी आयनिक त्रिज्या का मान क्या होता है, कम होता है। या फिर अगर परमाणु त्रिज्या को भी देखें तो दो सोडियम आयन की अपेक्षा मैग्नीशियम आयन होता है उसकी आयनिक त्रिज्या, या फिर सोडियम की अपेक्षा मैग्नीशियम की परमाणु त्रिज्या क्या होती है, कम होती है। क्यों कम होती है? क्योंकि सोडियम का परमाणु क्रमांक 11 और मैग्नीशियम का 12 होता है। इसका मतलब ये है कि सोडियम में 11 प्रोटॉन है और मैग्नीशियम में 12 प्रोटॉन है, मतलब नाभिक पर आवेश है। सोडियम में सोडियम जो परमाणु है उसमें 11 प्रोटॉन है और मैग्नीशियम में 12 प्रोटॉन है। मतलब जो सोडियम परमाणु है उसमें नाभिक पर आवेश 11 है, लेकिन जो मैग्नीशियम परमाणु है उसमें नाभिक पर आवेश कितना होता है, 12 होता है। मतलब इसका नाभिक पर आवेश ज़्यादा है। नाभिक पर आवेश ज़्यादा होगा तो इलेक्ट्रॉन और नाभिक के बीच की दूरी थोड़ी कम हो जाएगी, क्योंकि आकर्षण ज़्यादा हो जाएगा। आकर्षण ज़्यादा होगा तो यहाँ पे परमाणु का साइज थोड़ा कम हो जाएगा। अगर परमाणु का साइज कम रह रहा है तो परमाणु त्रिज्या भी कम हो जाएगी। तो इसी कारण मैग्नीशियम का आकार सोडियम की अपेक्षा कम होता है, क्योंकि मैग्नीशियम में नाभिक पर आवेश ज़्यादा होता है। अगर नाभिक पर आवेश ज़्यादा होगा तो इलेक्ट्रॉन तो नाभिक और इलेक्ट्रॉन के बीच की दूरी कम हो जाएगी, क्योंकि आकर्षण ज़्यादा होगा ना, यहाँ पे आवेश ज़्यादा हो गए तो आकर्षण ज़्यादा होगा, आकर्षण ज़्यादा होगा तो आकार छोटा होगा, आकार छोटा होगा तो परमाणु त्रिज्या छोटा होगा। ठीक, इसी को बोला जा रहा है। तो ठीक यही स्थिति मैग्नीशियम टू प्लस आयन तथा सोडियम प्लस आयन के पास भी होगी। जिस तरह से सोडियम की परमाणु त्रिज्या मैग्नीशियम की परमाणु त्रिज्या से अधिक होती है, उसी तरह से सोडियम प्लस आयन की आयनिक त्रिज्या मैग्नीशियम टू प्लस आयन की आयनिक त्रिज्या से क्या होगी, कम होगी। उसी को बोला जा रहा है। अब यहाँ पे देखते हैं एनायन की त्रिज्या। विद्युत ऋणी तत्वों के परमाणु इलेक्ट्रॉन त्याग नहीं सकते। ठीक है, विद्युत ऋणी तत्वों के परमाणु इलेक्ट्रॉन त्याग नहीं सकते, अतः अपना अष्टक पूर्ण करने के लिए इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं। जैसे कि क्लोरीन है, क्लोरीन दो, आठ और सात, परमाणु क्रमांक कितना होता है क्लोरीन का? सत्रह होता है, दो, आठ और सात। अब भाई सात इलेक्ट्रॉन को हम लोग त्याग नहीं सकते ना, इतना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है, सात इलेक्ट्रॉन को त्याग नहीं सकते। अगर उस इलेक्ट्रॉन को त्यागना है आपको तो उसके लिए ऊर्जा चाहिए, है ना, क्या चाहिए? ऊर्जा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जैसे कि तो ये क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लेगा, क्योंकि इसे अपना ऑक्टेट मतलब इसको आठ बनाना है, तो एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लेगा तो दो, आठ और आठ हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन, जैसे पहले क्या था, क्लोरीन था जिसके अंतिम कक्ष में सात इलेक्ट्रॉन थे, लेकिन जब ये इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो ये क्लोरीन आयन में बदल जाता है, तो ये कहलाएगा आपका एनायन, जिसमें जिस परमाणु आपको माइनस आयन दिख रहा है तो वो कहलाएगा आपका एनायन। ठीक, तो अब देखो पहले क्या होता है, तो पहले क्या होता है, जो क्लोरीन आयन होता है, पहले जो क्लो सॉरी पहले जो क्लोरीन होता है उसमें उसकी परमाणु त्रिज्या कितनी होती है, निन्यानवे पिकोमीटर होती है। लेकिन जो आपका क्लोरीन आयन होता है उसकी आयनिक त्रिज्या एक सौ इक्यासी पिकोमीटर हो जाती है। ठीक है, पहले जो क्लोरीन होता है उसकी त्रिज्या, उसकी त्रिज्या पहले कितनी होती है, मान लेते हैं ये आपका नाभिक है, ठीक है, तो नाभिक से अंतिम इलेक्ट्रॉन की दूरी जो क्लोरीन परमाणु होता है उसमें निन्यानवे होती है, लेकिन इसी नाभिक से जब वो आयन में बना, आयन बना लेता है, जैसे क्लोरीन था वो एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके क्लोरीन आयन बना लिया है, तो उसमें देखें तो उसके नाभिक और अंतिम इलेक्ट्रॉन के बीच की दूरी एक सौ इक्यासी पिकोमीटर हो जाती है। ऐसा क्यों होता है? अब देखो परमाणु क्रमांक तो वही है सत्रह और इसमें भी सत्रह, इसमें अंतर किसका आया है, बस इसने एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लिया है, ये जो वाला है एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर दिया है, है ना। तो अब इसमें क्या हो जाएगा, जैसे पहले जो क्लोरीन होता है, ठीक है, जो पहले जो क्लोरीन था और बाद में जो क्लोरीन बना है, माइनस आयन बना है, तो इसका नाभिक और अंतिम इलेक्ट्रॉन के बीच की दूरी और इसके नाभिक और अंतिम इलेक्ट्रॉन के बीच की दूरी, ये उसकी परमाणु त्रिज्या और इस ये आयन बना है, ये आयन है, परमाणु में नहीं है, तो ये कहलाएगी उसकी आयनिक त्रिज्या। तो पहले परमाणु त्रिज्या 99 पिकोमीटर थी और इन जब ये आयन में बदल जाता है और इनके बीच की दूरी देखते हैं तो 181 पिकोमीटर हो जाती है। अंतर सिर्फ इसका है, इसमें इसमें क्या है, इसने एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लिया है। पहले इसमें क्या था, पहले क्लोरीन का परमाणु क्रमांक सत्रह, क्लोरीन का परमाणु क्रमांक सत्रह, पहले क्या होता है, क्लोरीन में सत्रह क्या थे, इलेक्ट्रॉन थे, मान लेते हैं पहले सत्रह इलेक्ट्रॉन थे और प्रोटॉन भी कितने थे, सत्रह थे। लेकिन जब वो क्लोरीन आयन बना लेता है तो उसमें उसमें इलेक्ट्रॉन कितना हो जाता है, एक इलेक्ट्रॉन वो ग्रहण करता है ना बाहर से, तो पहले इलेक्ट्रॉन सत्रह थे तो उसने एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण किया है तो इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, अट्ठारह, लेकिन प्रोटॉन कितने रहेंगे, सिर्फ अभी भी सत्रह रहेंगे। वो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण किया है ना कि प्रोटॉन को, ठीक है। हमेशा हमेशा क्या करता है वो इलेक्ट्रॉन को ही ग्रहण करता है, प्रोटॉन को ग्रहण नहीं करता है। क्लोरीन का परमाणु क्रमांक सत्रह है, इसका मतलब उसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या सत्रह है और प्रोटॉन की की भी संख्या भी सत्रह है। लेकिन जब वो आयन बना लेता है तो उसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या एक बढ़ जाती है, क्योंकि क्लोरीन आयन ने एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण किया होता है। तो अब इलेक्ट्रॉन की संख्या अट्ठारह हो गई और प्रोटॉन की संख्या सत्रह। अब देखो, जब क्लोरीन आयन होता है उनमें इलेक्ट्रॉन की संख्या एक बढ़ जाती है, इलेक्ट्रॉन की संख्या अठारह और प्रोटॉन सत्रह ही रहता है। तो अब इसमें एक नया इलेक्ट्रॉन प्रवेश किया है, तो इसमें जो पहले जो इलेक्ट्रॉन थे, पहले इसमें जो सत्रह इलेक्ट्रॉन थे, जो नया इलेक्ट्रॉन प्रवेश करता है ना, उसको क्या कर देते हैं, विकर्षित कर देते हैं कि नहीं आप यहाँ पे मत आओ, आप बाहर जाओ। ऐसा करके ये क्या कर देते हैं, उसको बाहर धकेलने की कोशिश करते हैं, जो नया इलेक्ट्रॉन आता है उसको। तो इसमें क्या होता है, विकर्षण उत्पन्न हो जाता है, इन इलेक्ट्रॉनों के बीच विकर्षण उत्पन्न हो जाता है। इस कारण जो परमाणु का आकार होता है वो बढ़ जाता है। परमाणु का आकार बढ़ता है, इसका मतलब ये है कि आयनिक त्रिज्या भी बढ़ जाती है, ठीक है। जो क्लोरीन जो आयन होता है उसमें एक इलेक्ट्रॉन प्रवेश करता है, है ना, एक इलेक्ट्रॉन प्रवेश करता है तो उसमें जो पहले इलेक्ट्रॉन थे वो क्या करते हैं, विकर्षण उत्पन्न कर देते हैं, इसको बाहर धकेलने की कोशिश करते हैं, जिससे आयनिक त्रिज्या क्या होती है, बढ़ जाती है।